हाई अब तक हमने countries project के अंदर बहुत सारी चीज़ें implement कर दी है हमने search functionality data fetching shimmer loading effect basically बहुत सारी चीज़ें implement कर दी है अब डार्क mode और light mode implement करना बागी है लेकिन वह implement करने से पहले एक चीज हम optimize कर सकते हैं अपने इस app के अंदर वह यह है अगर हम अपनी स्क्रीन पर चलें और आपको इस वीडियो का स्टार्टर को डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा आप वहां पर इन्पम उसको डाउनलोड गरके इन्स्टॉल और इन्पम स्टार्ट करके फिर आप continue कर सकते हैं नहीं तो लास्ट वीडियो में जो ही आप आपने इसका सारा डेटा है देखो हर एक कंट्री का डेटा है लेकिन जोड़ा सा कोई बड़ा फोन कर लेता हूं और इसको थोड़ा सा जों कर देता हूं तो यहां पर क्या हो रहा है भी कि हम जब दोबारा से किसी भी कंट्री के ऊपर जा रहा है जैसे कि मैं इसको क्लियर कर देता हूं और मैं फ्रांस पर जाता हूं तो फ्रांस का डेटा मैं फिर से फेच कर रहा हूं एक तो यह बार्डर का डेटा हो गया उसके सारे बार्डर हम वाली तक तो कोई डेट नहीं था लेकिन हम इस वाले डेटा को दबारा से फेच कर ले हैं इसको कर सकते हैं White के इंदर एक पास कर सकते हैं ओहां पर हम एक सटेट पास कर सकते हैं इस पेज पर हम जब जैए तो जो हमारे पिछले page का data धा वह दिख जाएगा तो डिख नहीं पर बोगोग हम कैसे कर सकता है जैसे कि अंभी प्रांस वाली कंचरी पे िवह हम हमारे पास हम यह कर दो यह आदा था तुर यह यहां सकता है पूरा पूरा जब लूओ warfare लएगा वाला यह चुछ कर लेंगे मतलब हम फैस Sam मार्के Network Request, वहां से फिज़ करते हैं, इसको हम Data को ही पूरा हम से पास कर सकते हैं, पुरे के पूरे Data को, चलो देखते हैं, एक पेज से दूसरे Payce पर data को कैसे पास करते हैं, तो अभी मैं इसको Mobile से थोड़ा सा Tablet View कर देता हूं, या ऐसा कुछ विउ कर देता है, या ऐसा कु कर weld करों तो यह पूरा डेटा फेच हो के आँरा है अभी मैं एक काढ़ से जब दूसरे पेज पहल हुआ तौ हम कुछ डेटा perform के दिछत Catalunya ऑनिए फौरे का डेटा का डेटा का डिचता अब जो भी data pass करनी की जगह होती है वो link के उपर हम लगाते हैं link जो हमारा tag है इसके उपर एक तो हमने यह तू दे दिया है कि किस link के उपर जाना है और यहां पर हम एक और value pass कर सकते हैं जिसका नाम है state ठीक है अगर हम यहां पर state pass करें is equal to मैं कुछ भी यहां पर डाल सकता हूं string object मैं array कुछ भी डाल सकता हूं यहां पर मैं अभी यहां पर मैं बस ऐसा ही country state ऐसा कुछ कर देता हूं एक string simply string डाल दिया है तो मैंने link पर तो डाल दिया है link tag पर लेकिन अब इसका access हमें कैसे मिलेगा यहां पर मतलब country page पर अभी अगर हम country page पर जाता है तो कुछ चीजें console log हो रही है country इंका जो detail वाला component है वह यह है तो country detail के अंदर मैं यह console log हटा देता हूं यहां से और मैं एक बार reload करता हूं देखता हूं तो अभी कोई भी console log यहां पर नहीं है ठीक है तो यहां पर हम ने data पास कर दिया है यहां से यहां पर मैंने दे दिया है link दिया लेकिन हम इस component के अंदर कैसे access करेंगे ठीक है जब हम link पर कुछ भी करके pass करते हैं ठीक है तो जिस page पर जाता है तो अभी यह किस page पर आ गया है country के page पर उस page के ऊपर हम इस data को access कर सकते हैं और वो access करने के लिए हमें react router एक hook provide करता है जिसका नाम है use location तो हम अगर यहां पर location यह करें और use location यहां पर लिखें तो यह देखो ऑटमेटिक इसने import कर दिया मैं control z करूंगा तो यह imported नहीं है भी अगर control space करके इस पर में click करता हूं तो यहां पर import हो गया यह react router जो है यह हमें use location hook provide गरता है एक function नहीं है इसको simply call कर देंगे और अगर हम location को console lock करें इधर ही तो यहां पर बहुत सारी चीजे है path name है hash है की है और एक चीज है state यह देखो state करके है यानि कि हम अगर location dot state करेंगे तो यह जो data हमने वहां से पास्त किया था हम इधर access कर सकेंगे अभी मैं चाहूं तो इस तरह से access कर सकूं मतलब कर सकता हूं और चाहूं तो इसको structure कर लूँ यहीं पर लिगों state और मैं इसको state कर सक यहां पर इसाइब तो इस तरह से स्टेट को access कर सकते हैं तो अभी हम अगर किसी भी कंट्री के ओपर जाएंगे तो यह रहे चार्ट्री के लिए से हरए कांट्री कार्ट से था से हम सहीं चीज country state ऐसे पास कर रहे हैं लेकिन हम इसको चाहें तो अलग अलग चीज जीज़े यहां पर और फिर उसके अंदर फिर हम object पास करेंगे ठीक है यह तो जैसे का syntax है जैसे के अंदर अगर में जावा script लिखना है तो पहले तो curly bracket लगाना पुड़ेगा तो यह इसका use करके हमने पहले तो बता दिया कि हम जावा स्के लिखने जा रहे हैं और फिर उसके अंदर हम एक object पास कर सकते हैं हम यहां पर यह सारा detail ऐसे पास कर सकते हैं तो इसको मैं copy करके यहां पर डाल देता हूं तो अभी अगर हम यहां पर पीछे जाएं मैं पीछे चला जाता हूं और मैं किसी भी country पर जाता हूं तो इस country की पूरी detail यहां पर आ रही है कि यहां पर जाएंगे तो यह देखो दूसरी तो हम क्या-क्या पास कर रहे हैं यहां से यह देखो capital है, flag है, name है, population है और region है, यह 5 चीजे ही पास कर रहे हैं, लेकिन हम यहां पर बहुत सारी चीजे दिखा रहे हैं, और भी ज़्यादा चीजे हैं, तो हम country card के अंदर basically 5 चीजे ही पास कर रहे हैं, तो वही चीजे हम डाल सक सकते हैं, यानि कि हम जो details पास कर रहे हैं, वो sufficient नहीं है, यह पूरे page को render करने के लिए sufficient नहीं है, लेकिन जो information यहां पर country list के अंदर है, यहीं से हम 5 चीजे पास कर रहे हैं, अगर हम चाहें तो पूरी detail पास कर सकते हैं, तो मैं क्या करता हूँ, यह 5 चीजे आने देते हैं, इसे ही, मैं एक third argument कर देता हूँ, data, यहां पर, और इसके अंदर country को as it is pass कर देता हूँ, country, यानि की country की पूरी detail इस data के अंदर चिली जाएगी, तो हम यहां पर क्या कर सकेंगे, इधर country card के अंदर, यहां पर हम एक data को access कर सकते हैं, अब इस data के अंदर, एक बार मैं पहले console log करके यहां पर दिखा देता हूँ, data क्या रहेगा, वही जो country अलोब्जेक्ट है, वही रहेगा यह पूरा data, console log data, और यह बार पीछे जाके, मैं, यह यह तो हर एक card के लिए यहां पर, देखो हर एक card हमारे इस page पे render हो रहा है, तो इसलिए यह दिखा रहा है, हर एक मतलब country के लिए यहां पर दिखा रहा है, तो वही जो data है ना, यह पूरा का पूरा वही detail है, पूरे के पूरे country का detail है, तो एक बार यहां से console log में हटा देता हूँ, और यहां पर हम यह ना पास करके, मतलब यह नया object नहीं पास करके, हम पूरा का पूरा data पास कर देंगे, और एक बार तो इसलिए render हो रहा है, यहां पर एक बार जब हमारा page लोड होता है, तो हमारा component रेंडर होता है, और यह console log चलता है, और दोबारा से जो हम यहांपर set state कर रहा है, और फर से यहां पर यह दिखाई पड़ रहा है, तो साहिए हम यहांपर data मिल रहा है, अब इस data हो और इस data को use करके हमें country data को पूरा set करना है और इस set करते time हमें इस मतलब इसको हमें fetch नहीं करना है मतलब हमारे पास अगर data है तो हम fetch नहीं करेंगे ठीक है तो अभी इस case में हमारे पास state है यानी कि data है तो इस case में हमें fetch नहीं करना लेकिन किसी case में यह data नहीं रह सकता जैसे कि अगर user directly किसी country पर जाता है मैं यहां पर dev tools call देता हूँ और directly किसी country वाले page पर ही चल जाता हूँ open करता हूं, home page से नहीं जाता है वो सीधा इस page से जाता है मैं dev tools अगर open करूं तो यह देखो हमारा state null है, ठीक है, तो अगर directly किसी page पे जाएगा, तो यह null रहेगा, यानि कि इस case में हमें fetch करना पड़ेगा, लेकिन अगर country page से वो आ रहा है, तो हमें fetch करनी की ज़रूत नहीं, तो उस case में fetch नहीं करेंगे, ठीक है, तो यहां पे हमें ए रहे रहे हमारा code नहीं जायेगा, और देता फेच तो अभी यह जो फेच का लॉजिक है पूरा, बैसे हम fetch कर रहे हैं और फेच कर रहे है, तो यह जो update का logic is, यह update का alerts करनी के बाद पिर भार्डर्डर को भी थेच कर रहे हैं, फेर उसको भी update कर रहे हैğ, यह ठोर १ीधर हम मैं एक function बना लूँ और उस function का नाम दे सकता हूं अपडेट अपडेट कंट्री स्टेट या ऐसा कुछ ठीक है मैं फंक्शन का नाम दे देता हूं कि अपडेट कि और पहिते जब भी हम डेटा पास करेंगे तो यहां से डेटा को सेट कर दिया जाएगा और इसकी बौर्डर कंट्री सको भी की one set कर कर देता हूं तो अभी मैंने इस स्टेट को यूज नहीं किया अभी तो मैं फैच ही कर रहा हूं ठीक है तो अभी यह काम करेगा और कोई दिक्कत नहीं सही चल रहा है और की नेटवर्ट से यह फैच करेगा यहां पर अगर हम देखें है तो आलो कर दो कंट्रीडेट आभिब अगर हमें डेटा एक उसको स्टेट आन पास करना है मतलब स्टेट वह यहां पर अभी data है तो इसके अंदर जाएगा और फिर वो अपडेट हो जाएगा और यह करके फिर return हो जाओ ठीक है return यहीं से early return कर देंगे अब यहां पर जाके fetch नहीं करना है हमने यहां पर update कर दिया data को और हम return हो गये ठीक है तो अभी देखना क्या होगा अगर हम किसी भी page जो हमारा home page है उससे अगर हम किसी भी country पर जाते हैं जैसे कि इस country पर गया है तो अभी देखो कोई error दे रहा है तो यह error basically इसलिए आ रही है क्योंकि यहां पर अगर हम थोड़ा ध्यान से देखें कि यह error क्यों आ रही है तो यहां पर जो update react जिस तरह से update करता है उसके कारण से यह error आ रही है एक्षुल में ऐसा होना नहीं चाहिए आईडिली लेकिन मैं आपको दिखाता हूं एक बार मैं यहां पर country data को console log करके दिखाता हूं और भी जो console log से उसको हटा देता है यहां पर जो दूसरे console log है यह तो error है और यह state है इसको मैं हटा के मैं यहां पर country data को console log करता हूं इसको मैं हटा देता हूं और इधर मैं country data को console log करता हूं तो अभी आप देखना क्या होगा अभी मैं reload इस time पर कर रहा हूं तो यह error नहीं दे रहा है ठीक है लेकिन अगर मैं पीछे जाके किसी भी country के उपर जाके और मतलब पूरे country के home page पर जाके अगर मैं इधर आता हूं तो यह error दे रहा है इसलिए आ रही है कि पहले हमारी country नल रहती है ठीक है जब नल रहती है तो हम क्या करते हैं हम अगर यहां पर चक कर रहे हैं अगर नल है तो loading दिखाओ ठीक है लेकिन अगर नल नहीं अगर कोई object है या कुछ भी है तो यह पूरा पूरा component दिख country data ना पर केवल border तो होना नहीं चाहिए यहां पर पूरा name और सब कुछ होना चाहिए native name बहुत सारी चीज़ होनी चाहिए तो यह बाद में set हो रहा है actual में हमने यहां पर जो हमारा function है update country data यहां पर हमने यह चीज पहले set किया है यह यह देखो यहां पर हमने यह चीज पहल efficient करने के चक्कर में यहां पर फोड़ी सी गड़बड़ी कर दे रहा इसको पहले ही update कर दे रहा और इसको बाद में update कर रहा तो इसलिए पहले यहीज मिल जा रहा है जहां पर यह सारी सीज हमें ही dicho ह्ई नहीं तो इस लिए यह दिक्कत आ रही है ठीक है लेकिन अगर आपक स एर्र नहीं दे रहा है क्योंकि यहाँ पर जब बॉर्डर नहीं होता है तो बीच और उस टाइम के बीच में यह हमारा सेटेस्टेट काम कर जाता और अपडेट हो जाता है तो यह यहां पर रियाक्ट जो है थोड़ा सा अप्टिमाईजिशन करना ही कुसिस कर रहा है जिसकी वज़े से यह दिक्कत आ रही है तो इसको फिक्स कर सकते हैं बैसिकली हम एक काम कर सकते हैं यहां पर यहां पर इल прав ऩंचत घॉन दाल सकते हैं है कि यहां करते हैं तो यह हैं इस तरह से बढ़ चाह देनी की ज़रूत नहीं है ताइम मान्यों कि इन वबघ जिरो सेंड दिए रहेगा टुरंत अप्डेट करेगा लेकिन एरर नहीं देगा मैं अगर बैक जाके फिर से इस country पे क्लिक करता हूं तो सही एकदम चल रहा है और कोई भी error नहीं आ रही है अब हम network टैब में चलके देखते हैं मैं एक बार पीछे जाता हूं तो मैं एकदम home page पे आ गया हूं अब अगर मैं किसी भी country पे जाओं जिसे कि मैं इस country पे जाता हूं तो यह देखो कोई भी network request नहीं गई है यानि की data हमारे पास already था हमने फेच कर लिया है और request network request नहीं गई है और एकदम से इसी चल रहा है लेकिन अगर मैं इसी को एक new tab में open करूं मालो यूजर home page पे नहीं जाता है सीधा इसी page पे आ जाता है और वो यह यहां पे खोल के यह अगर एंटर करता है यहां पे देखो request जा रही है ठीक है तो एकदम सही से काम कर रहा है एकदम अच्छे से काम कर रहा है हमने जो data already fetch किया था उसको हमने reuse किया है तो इस त पर data है उसको हम दूसरे page पर कैसे पास करें और यह जब हम back करके पीछे आता है तो यह all यहां पर देखता है बार-बार यह call हो रहा है जैसे कि हम पीच्छे जाके यह फिर से आते हैं थो यह all यहां पर दिख रहा रहा है और यह इसलिए हो रहा है क्योंकि मारा पूरा component रेंडर हो रहा है इसको अगर आप चाहें तो आप इसको भी ऑप्टिमाइज कर सकते हैं लेकिन ठीक है कोई बात नहीं है चल रहा है तो इस तरह से हम एक पेज से दूसरे पेज पर डेटा पास कर सकते हैं और यह भी कोई सब्सक्राइब करते हैं अगर हम यह पर लिखें हीस्ट्री डॉसरे पेज पर याई से पर नहीं करते हैं और यहां पर लिखें हीस्ट्री डॉट पुष इस्टेट तो और यहां पे हम डेटा पास कर सकते हैं बेसिकली जो डेटा है हमने जब स्टार्टिंग में देखा था पिछली वीडियो में तो यही जो डेटा है यही एक्विक्ट में स्टेट होता है इसको अगर मैं एक object करूँ मैं यहां पर लिख देता हूँ name और name प्रो कोडर मैं कर देता हूँ और name हो गया एक object और फिर उसके बाद हम एक empty string pass कर सकते हैं और फिर उसके बाद हम क्या करेंगे यहां पर एक किसी page पर जाते हैं जो कि exist नहीं करता है जैसे कि मैं यहां पर हाय कर देता हूँ इसको टाइप करके अगर मैं एंटर प्रेस करता हूँ तो देखो हम हाय पेज पर चले गया है अब यह हाय नाम से कोई country तो exist करती नहीं है तो अभी यहां पर हमारे router को पता भी नहीं चला है इसलिए हमारा homepage यहां पर दिख रहा है अगर हम रिलूड करेंगे तो बोलेगा कि country does not exist लेकिन यहां पर हम location.state को अगर access करें location या history.state होता है history.state यह देखो history.state तो यह पूरा का पूरा object हम यहां पर इस page पर मिल गया है ठीक है तो react router dom जो है वो भी behind the scenes यही चीज़ यूज़ करता है वो कोई नया चीज़ एकदम से लेके आया नहीं अगर मैं इसको रिलोड करों तो बोलेगा यह country not found और यहां पर हम history dot state देखें तो यह history.state यहां पर अभी भी है और इंडेक्स करके कुछ आ गया है behind the scenes जो history API है खुद से कुछ add कर रही यहां पर तो अगर हम किसी भी country पर जा रहा है जैसे कि इस country पर और यहां पर हम history.state देखें तो यह देखो यह जो data है यह user करके behind the scenes यह react router dom ने यहां पर र data को हम pass करते हैं तो यह react router dom है जो कि हमें थोड़ा easily provide कर देता है functionality कि हम state को pass कर सके एक पेज से दूसरे पेज पेज पे इसकलिए हम link tag के उपर state करके और जो भी data pass करना है वो पास कर देते हैं और जहां पर हमें use करना है जिस page पर भी वहां पर हम use location करके और वहां से state को access कर सक सकते हैं तो मैं उम्मिद करता हूं आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी आपको यह concept अच्छे समंझ में आ गया होगा और अगर आपको कोई भी डाउट है इस पर्टिक्लर टॉपिक से लिए और आप चाहें तो आप टेलिग्राम ग्रूप जैन कर सकते हैं डिस्क्रि झाल